Hello what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa and आज हम इस वीडियो में देखेंगे React JS with Firebase in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। बताना चाहूंगा गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा औसम होने वाला है, क्योंकि आप में से बहुतों ने बहुत रिक्वेस्ट की थी। कब? जब मैंने रिएक्ट इन वन वीडियो बनाया था विथ 5 प्रोजेक्ट्स। एंड गाइस इस वीडियो को अभी तक अगर आपने चेकआउट नहीं किया जरूर चेकआउट कीजिए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा औसम है। इसमें मैंने जितने भी प्रोजेक्ट्स क्रिएट किए, जितने भी सोर्स कोड मैंने लिखा, बिल्कुल फ्री में अपने थापा टेक्निकल वेबसाइट पे मैंने प्रोवाइड किया। तो गाइस इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। देखिए गाइस ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि अब आप अपना खुद का वर्किंग कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट कर सकते हो, जहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी मेरा नेम, ईमेल, मेरा mobile number, address and then जो भी मेरा मैसेज है मैंने फिल कर लिया है। एंड the moment मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस आप देख सकते हो डेटा स्टोर्ड कहाँ पे, फायरबेस पे। सारे डेटा आप देख सकते हो एकदम एम्प्टी हो चुका है। हम करंट हमारे ही पेज पे है, ताकि अगर मुझे और मैसेज भेजना रहा तो मैं भेज सकता हूँ। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेटा कहाँ गया एंड किधर गया? डेटा गया आपके फायरबेस पे एंड वो हमारे रियल टाइम डेटाबेस पे गया। एंड आप देख सकते हो हमारे फायरबेस में we have this URL, इस URL का हम यूज़ करने वाले, जिसमें we have our database. And ये मेरा पहला कलेक्शन जो जस्ट मैंने देखो पुणे ऑसम थापा .सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा मेरा ऑसम चैनल को। Check Thapa technical React in one video, Vinod Bahadur Thapa, mobile number मेरा नहीं प्लीज गाइस, है ऐसे रैंडम है ये। तो कितनी ईजिली अपने जो भी डेटा फिल करो हमारे फायरबेस पे वो स्टोर्ड हो रहा है एंड और हमें क्या चाहिए। तो गाइस ये था ना कितना ऑसम, लेकिन इतना ही नहीं है, आपको मैं बताना चाहूँगा हम इसमें फॉर्म वैलिडेशन भी करेंगे, क्योंकि the moment अगर मैं बिना डेटा फिल करे सबमिट करता हूँ and boom guys please fill the data. And सिर्फ इतना ही नहीं गाइस, इंडिविजुअली हर एक फील्ड को आपको फिल करना पड़ेगा। लाइक कैसे, मैं यहाँ पे सिर्फ टेस्टिंग लिख देता हूँ, ठीक है। मैंने सिर्फ एक फील्ड की जो वैल्यू है उसको मैंने फिल कर दी है। अगर मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ प्लीज़ फिल the data. उसी तरीके से अगर मैं ईमेल पे चलता हूँ, इस तरीके से testing@ कुछ भी .com submit करता हूँ, प्लीज़ फिल the data. इसका मतलब ये कि जब तक मैं कंप्लीट फील्ड को प्रॉपरली फिल नहीं कर देता डेटा सेंड नहीं होगा। तो गाइस ये फॉर्म वैलिडेशन देना भी बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। एंड ये मैंने कैसे किया गाइस, आपको इस वीडियो को एकदम एंड तक देखना होगा, आपको पता चल जाएगा। तो गाइस वीडियो को एक लाइक अब भी जरूर कर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है, ठीक है, ठीक है। एंड the best part, इस वीडियो का सोर्स कोड भी मैं आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराऊंगा, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिएगा। तो सबसे पहले गाइस हमें क्या करना है, we need to create a React project. हमें अपना रिएक्ट प्रोजेक्ट क्रिएट करना है एंड वो हमने बहुत बार देख चुका है, ठीक है। And if you don't know कैसे करना है then again इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। Simple npx create react app, app का नाम, आपका काम हो जाएगा। इस तरीके से आपको सब कुछ मिलने वाला है। तो हम जाएंगे हमारे सोर्स फोल्डर पे, आप देख सकते हो वहां पे मैंने ऑलरेडी एक कंपोनेंट क्रिएट कर रखा है। आपको कुछ नहीं करना, right click new folder and आपको कंपोनेंट लिख देना, ठीक है। एंड बाकी सब कुछ जो है वो एज it is है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैंने कंपोनेंट पे चलना है। यहाँ पे चल के मैं एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ because React is all about your components, ठीक है।
तो गाइस आज हमें देखना है रिएक्ट कॉन्टैक्ट फॉर्म लिखने की नीड नहीं, रिएक्ट कॉन्टैक्ट.js लिख देता हूँ, that's it, ठीक है। सबसे पहले इतना आपको याद रखना है कि रिएक्ट वर्क कैसे करता है। मैंने अगर एक कंपोनेंट क्रिएट कर भी दी, ठीक है, React arrow function component with export इस तरीके से, एंड अगर मैं इसको बेसिकली सिंटैक्टिक फॉर्म यूज़ कर रहा हूँ एंड मैं यहाँ पे सिंपली h1 awesome Thapa लिख देता हूँ, ठीक है, awesome Thapa and please like the video, ठीक है। आप गाइस लाइक नहीं करते, प्लीज़ लाइक कीजिए, बिल्कुल फ्री है यार, मुझे बहुत अच्छा होता है, इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा, ठीक है। तो अब होगा ये कि मैंने इस तरीके से एक कंपोनेंट क्रिएट की एंड मैंने अपना डेटा फिल कर दिया, ठीक है। मैं अब कल के दिन ये चाहूँगा कि जब मैं अपने इस एप्लीकेशन को रन करूँ ना, तो जैसे मुझे यहाँ पे मेरा कॉन्टैक्ट फॉर्म दिखाई दे रहा है उसी तरीके से मैंने यहाँ पे ये जो भी लिखा मुझे दिखाई दे, क्योंकि अभी इसी को ही मैं कॉन्टैक्ट फॉर्म में कन्वर्ट करने वाला हूँ, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप देखो ये जो आपका फाइल का नाम है, बेसिकली फंक्शन का नाम या कंपोनेंट का नाम है, एंड then जब हम उसको इस तरीके से एक्सपोर्ट करवाते हैं तो इसका जो first letter it must be capital, हाँ इतना आपको ध्यान में रखना है बस, ठीक है। तो इसको मैंने कॉपी की, हमें मालूम है कि हमारा app.js के अंदर हमारे सारे मेन फाइल्स हमें यहाँ पे इंक्लूड करना पड़ता है ताकि index.js file पे हम उसको इस तरीके से ऐड कर सके, एंड then बाकी पब्लिक में जाके गाइस वो काम कर रहा है वो आपको मालूम है, ठीक है। इसको मैं हटा दे रहा हूँ। मैं यहाँ पे चल के क्या करता हूँ, simple, sorry not here, app.js, तो simply we need to import हमारा ये जो रिएक्ट कॉन्टैक्ट है फ्रॉम कहाँ से, obviously ./component/react contact, that's it. And now simply guys हमें इसको कॉपी करना है एंड then यहाँ पे इस तरीके से पेस्ट कर देना है, that's it. आप देख सकते हो ऑसम था and please like the video, this is it. मुझे यही चाहिए था कि मेरा ये जो फाइल है, ये जो कंपोनेंट है वो वहाँ पे रेंडर हो जाए, ठीक है, हो गया। अब गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा कि HTML and CSS जो कॉन्टैक्ट फॉर्म थोड़ी देर पहले मैंने आपको दिखाया था उसको मैंने HTML and CSS की मदद से बनाया था, एंड वो अगर मैं आपको बताने बैठ गया ना वीडियो हद से ज़्यादा लंबा हो जाएगा एंड मे बी शायद आप बोर हो जाओगे। तो मैंने क्या कर रखा है कि गाइस मेरे पास ऑलरेडी कोड है सिर्फ HTML and CSS का जो मैं पेस्ट करने वाला हूँ। एंड हमारा जो मेन रिएक्ट एंड Firebase आज का जो टॉपिक है उसको हम एकदम स्क्रैच, एकदम जीरो से एंड तक सब कुछ देखेंगे, ठीक है, जितना आज हम इसमें लगने वाला है। तो गाइस मेरे पास ऑलरेडी डेटा है, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड डेटा को पेस्ट करता हूँ एंड बूम गाइस आप देख सकते हो मैंने कंप्लीट डेटा को यहाँ पे फिल कर दिया, बेसिकली कॉपी पेस्ट किया मैंने, कुछ भी नहीं है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। एक फॉर्म टैग, उसके अंदर आप देख सकते हो पहला डिव हमारा यूज़र नेम के लिए एंड then दूसरा डिव मेरा ईमेल के लिए, मेरा मोबाइल नंबर, मेरा एड्रेस एंड then हमारा मैसेज, ठीक है। एंड इसमें कुछ नहीं किया, जो नॉर्मल आप HTML में फॉर्म क्रिएट करते हो वही है। देखो हमारा ईमेल, मैं अगर आपको इसको दिखाऊं तो ये क्या दिखाई दे रहा है, post data is not defined. And I know वो कहाँ से दिखाई दे रहा है, वो बेसिकली यहाँ पे दिखाई दे रहा है ऑन क्लिक पोस्ट डेटा। उसको अभी मैं मारता हूँ गोली क्योंकि and this is it guys, देखो कितना औसम है मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। एंड आप देख सकते हो गाइस ऑटोमेटिक सब कुछ आ चुका है, सिर्फ HTML and CSS है, बाकी कुछ नहीं। जैसे मैंने आपको बताया कि नॉर्मल एक हमारा इनपुट फील्ड है यहाँ पे और बाकी कुछ भी नहीं, ठीक है। एंड उस इनपुट फील्ड में हमने कुछ क्लासेस दे रखा है ताकि मैं CSS use कर सकूँ। एंड हाँ, इतना याद रखो कि रिएक्ट में ये जो क्लास जो ये वर्ड है बेसिकली ये एक रिजर्व कीवर्ड है फॉर ऑब्जेक्ट एंड उसमें आपको मालूम है। So what you need to do is जहाँ जहाँ ये क्लास हमें दिखता है कंट्रोल शिफ्ट L हर जगह सेलेक्ट हो जाएगा।
यहाँ पे आना है and we need to go with class, एक सेकेंड, क्लास नेम, हाँ, एंड this is it. तो इससे कैसे गाइस आपको क्लास के बदले क्लास नेम कर देना है एवरीवेयर, बाकी सब कुछ एकदम परफेक्ट है। And then we have our text, हमारा नाम, ये नेम जो एट्रीब्यूट है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लेस होल्डर जहाँ पे ये एंटर your name आपको दिखाई दे रहा है इस तरीके से, ठीक है। And then auto complete off रखा है ताकि कल के दिन मैं यहाँ पे क्लिक करूँ, मेरे प्रीवियस यूज़र ने जो भी डेटा फिल किया था वो मुझे दिखाई ना दे। And then required I think ये वर्क नहीं करता, बट फिर भी मैंने लिख दिया ताकि दिखाने के लिए कि सिर्फ ये HTML है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। This is it. अब मुझे क्या करना है, देखो गाइस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर यूज़र कुछ भी डेटा फिल करता है मुझे उसको एक जगह पे स्टोर करके रखना है एंड उस डेटा को मुझे फायरबेस पे सेंड करवाना है एंड वहाँ पे जाके उसको स्टोर करवाना है। तो ये मेरा प्रोसेस है। सबसे पहला, यूज़र जो भी डेटा लिख रहा है उसको मैं गेट कैसे करूँ एंड then उसको मैं स्टोर कैसे करूँ इन रिएक्ट ओनली, ठीक है। तो उसके लिए we have a hooks जो हमने ऑलरेडी देख चुका है। एंड अगेन इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत मेहनत की थी मैंने इस वीडियो के लिए। मैं चाहता हूँ आप इसको देखो, सभी दोस्तों को शेयर करो, आपको मजा आ जाएगा। That's why मैंने फ्री सोर्स कोड भी दिया था कि आपको भटकना ना पड़े कहीं पे भी, है कि नहीं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ एंड मैं आपको सबसे बेस्ट प्रैक्टिस बताने वाला हूँ, लॉन्ग कट नहीं बताऊंगा, ठीक है। ध्यान से देखना, आपको मजा आ जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ गाइस, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे चल के सपोज मैं अपना नाम लिख देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे मैं चल के अभी मैं चाहूँगा कि the moment मैं यहाँ पे लिखूँ मेरा डेटा स्टेट पे सेव हो जाए, ठीक है। सो उसके लिए we have a hooks. So मैं चलता हूँ यहाँ पे एंड मैं सिंपली यहाँ पे लिख देता हूँ कॉन्स्ट, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। And guys here we will go with, मैं इस तरीके से जाता हूँ यूज़र, क्योंकि यूज़र का हमें डेटा आने वाला है ना। एंड आपको लिखना पड़ेगा सेट यूज़र, ये कन्वेंशन को आपको फॉलो करना है, ठीक है। एंड यहाँ पे will go with use state hook, ठीक है। यूज स्टेट, एस कैपिटल रहेगा, state hook, this is it. And मुझे मालूम है एरर आएगा अब यहाँ पे हमें, because use state को डिफाइन करो बोलेगा वो, तो ठीक है डिफाइन कर देते किसका क्या जा रहा है कि नहीं। तो एक सेकेंड, इस तरीके से हमने इसको डिफाइन कर दिया। अब सब कुछ नॉर्मल है, इतना कुछ वो नहीं है। अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात ये आ जाती है कि यहाँ पे इतने सारे जो डेटा है इसको मैं सिर्फ एक यूज स्टेट में कैसे स्टोर करूँ, क्योंकि बहुत सभी लोग क्या करेंगे, ये नेम के लिए एक यूज स्टेट बनाएंगे, ईमेल के लिए एक यूज स्टेट यूज़ करेंगे, बेसिकली इसके लिए एक और यूज स्टेट। नहीं यार, इतना लॉन्ग कट क्यों करोगे आप। We have a concept of objects, we will go with objects, जहां पे name dot user dot name अगर कोई लिखेगा तो उसको उसकी डेटा मिल जाएगी, यूज़र डॉट ईमेल अगर कोई लिखेगा तो उसको उसकी डेटा मिल जाएगी, कोई अगर फ़ोन नंबर लिखना चाहे तो डेटा उसको मिल जाएगा, कोई अगर घर का एड्रेस या जो भी हो लिखना चाहे उसको मिल जाएगा। एंड लास्ट में we have our message and this is it. कितनी ईजीली गाइस हमने इसको अकॉम्प्लिश कर लिया है। Now user dot name, मैं चाहूँगा कि यूज़र ने यहाँ पे जो भी नेम लिखा वो वहाँ पे ऐड हो जाए, ठीक है। अब सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा एंड that is कि अब मुझे यहाँ पे चलना पड़ेगा हमारे इनपुट फील्ड पे, ठीक है।
मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मेरे इनपुट फील्ड में ऐसा कुछ कॉमन है and I think we have a place holder जो कि सब में कॉमन है। तो मैं क्या करता हूँ, हमने already 15 shortcuts of VS Code editor के ऊपर देख चुका है, आप लिंक टॉप पे देख सकते हो, जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ऑसम फ्यूचर है। मैं प्लेस होल्डर को इस तरीके से सिलेक्ट कर रहा हूँ, control shift and then L, that's it. एक ही बार में सब प्लेस होल्डर सेलेक्ट हो चुके हैं। मैं क्या करूँगा, इस तरीके से एकदम एंड में जाऊँगा, ठीक है, ठीक उसके नीचे जाऊँगा, एंटर हिट करूँगा एंड this is it. अब मैं यहाँ पे वैल्यू लिख रहा हूँ, ठीक है, and value and then we have to write equal to and then curly braces, क्योंकि हमारा रिएक्ट का काम आने वाला ना यहाँ पे। सो यूजर डॉट आपको नेम लिख देना है, ठीक है। एंड the best part is जहाँ भी ये जो भी मैं लिख रहा हूँ वो हर जगह अप्लाई हो रहा है, user dot name, user dot name. And I think मैंने यहाँ पे गलती कर दी एंड यहाँ पे हुआ है, चलो ठीक है, एक जगह पे गलती उसको हम सेट कर लेंगे, ठीक है, इतना मेरा हो गया। एंड नीचे चलना है, we need to pass one more attribute and that is on change, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एल्स वो काम ही नहीं करेगा, ठीक है। एंड then guys यहाँ पे मैं एक फंक्शन पास करना चाहूँगा, गेट यूजर डेटा, ठीक है। एंड इस तरीके से पैरेंथेसिस पास मत कर देना, ऑटोमेटिक कॉल हो जाएगा वो। तो बस हो गया मेरा काम कितनी ईजिली, ठीक है। अभी मैं कंट्रोल एस सेव करूंगा एंड मैं गाइस ऑन the spot जल्दी जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि हमने ऑलरेडी ये सारे टॉपिक्स को कवर कर चुका है, ठीक है। And if you don't know ये सब क्या हो रहा तो गाइस आपको मालूम है आपको क्या करना है, <laughs> मैं आप बार बार नहीं बोलूँगा, आप देख सकते हो बहुत वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। तो इतना मेरा काम हो गया। अब आप देख सकते हो मुझे ऑलराइट यहाँ पे एरर आएगा ना, है कि नहीं, क्योंकि हमने तो यहाँ मिस्टेक कर दी है। सो ये हुआ क्या एक्चुअली यहाँ पे प्लेस होल्डर है टेक्स्ट, ऑल राइट, एक्चुअल में हमने टेक्स्ट एरिया के अंदर जाके काम कर रहे हैं, तो इसको मैं हटाऊंगा, प्लेस होल्डर के नीचे नाउ एक एरर आएगा and that is get user data is not defined, ठीक है। गेट यूजर डेटा क्या, बेसिकली जब आप फंक्शन को इस तरीके से कॉल करते हो ना, we need to define first, ठीक है। तो वही बता रहा हूँ वहाँ पे। एंड हमें 5 बार बता रहा है क्योंकि हमने 5 फील्ड है ना हमारा यहाँ पे, 5 इनपुट फील्ड था। तो ठीक यहाँ पे मैं चलूँगा and we will use the fat arrow function जो कि हमारा ECMAScript 2015 या ES6 भी आप कह सकते हो। यहाँ पे चलता हूँ एंड कंट्रोल एस सेव करूँगा तो वो एरर जा चुका होगा। एंड जब भी इस तरीके का लंबा चौड़ा उल्टा फुल्टा है तो एक second, text area can only have at most one child, again text area में कुछ तो प्रॉब्लम हुआ है। एंड I think ये क्या आप कर रहा है यहाँ पे, एंड वो जो क्लोजिंग टैग है वो मुझे यहाँ पे इस तरीके से देना था। And I think now everything is all right, awesome. देखो कितना ऑसम मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, इंस्पेक्ट में चलना है मुझे, यहाँ पे मैं चलूँगा, ठीक है। एंड एकदम कंपोनेंट पे इस तरीके से मैं चलूँगा तो आप देख सकते हो we have our state, इसको मैं हटाता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे। एंड गाइस आप बहुत क्लियरली देख सकते हो name, email, phone, address and then message मुझे मिल चुका है। आप एक चीज़ ध्यान से देखना, अगर मैं ईमेल पे, ठीक है, इस तरीके से ऑल राइट गाइस मैं कुछ लिख नहीं पा रहा हूँ, मैं कुछ लिख नहीं पा रहा हूँ, ठीक है। ऑलराइट, मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं लिख पा रहा हूँ। देखिए ध्यान से देखना, हमने यहाँ पे फंक्शन कॉल किया है, जब भी ऑन चेंज डेटा कुछ भी चेंज होगा तब, ठीक है। तो उसके लिए अब मुझे क्या करना पड़ेगा कि मैंने यहाँ पे वैल्यू जो है आप देख सकते हो हमारे इनपुट फील्ड में जो ये वैल्यू जो ये हमारा एट्रीब्यूट है, यही तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, क्योंकि यूज़र जो भी लिखेगा वो स्टोर होगा वो हमारे वैल्यू एट्रीब्यूट में। एंड मैंने already user dot name and हाँ यही, चलो ठीक है, जल्दी से यूज़र डॉट ईमेल, यहाँ पे user dot phone, and I think guys मैंने जस्ट मिस्टेक कर दी। बेसिकली एड्रेस मुझे यहाँ पे चाहिए एंड ये तो मेरा मैसेज है ना यहाँ पे, सो मैसेज एंड यहाँ पे मेरा ये क्या फ़ोन नंबर था बेसिकली, सो मेरा फ़ोन नंबर ये होना चाहिए, मेरा ईमेल एंड ऊपर का ऑटोमेटिक नेम तो नेम है, इतना लिखा मैंने, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ कुछ भी करता हूँ गाइस फिर भी वो काम नहीं करेगा, क्योंकि हमने वैल्यू तो दे दी यहाँ पे, ठीक है, user dot email, but user dot email क्या है, एकदम एम्प्टी है। यूज़र डॉट नेम क्या है, एकदम ब्लैंक है, एम्प्टी है, तो वो एम्प्टी हो चुका है ऑलरेडी, हमने ऑलरेडी एम्प्टी उसको डिफाइन कर दिया। बट मैं चाहूँगा कि यूज़र यहाँ पे जो भी लिखा है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो, नेम के बदले वो डेटा यहाँ पे फिल हो जाए ताकि ये एम्प्टी ना रहे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे चलेंगे, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी इवेंट भी समझा है जावास्क्रिप्ट इन 16 आवर्स, आप टॉप पे देख सकते हो, बहुत ऑसम वीडियो बनाया था मैंने वो, ठीक है, मज़ा आ गया तो 16 घंटे सोचो गाइस, सब कुछ है ऑसम उसमें। तो हम क्या करते हैं गाइस, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड मैं ऑलरेडी पहले ही लेट नेम, तो सिंपली बस ये दो वैल्यू को मैंने डिक्लेयर कर दी। यहाँ पे वैल्यू कुछ दिया नहीं, बट अब मैं उनको देने जा रहा हूँ। सो नेम, ठीक है, ध्यान से देखना, ऑब्जेक्ट है तो मुझे इस तरीके से लिखना पड़ेगा, name will be event dot target, आपको मालूम है टारगेट डॉट नेम, ठीक है, एंड कॉमा मुझे यहाँ पे देना पड़ेगा, सॉरी कॉमा नहीं, इस तरीके से semi colon, and then value will be equal to मेरा इवेंट डॉट टारगेट डॉट मेरी ये जो है वैल्यू, this is it. अब इससे होगा ये कि नेम मतलब क्या, इसमें मैंने टारगेट किया नेम, इसका मतलब ये कि मेरा जो 5 फील्ड है उसमें से मैं किस इनपुट फील्ड में कुछ भी लिख रहा हूँ उसको वो करेगा टारगेट, टारगेट करके डॉट नेम, उसमें सपोज मैं नेम फिल कर रहा हूँ, ठीक है, तो उसमें डॉट नेम मतलब ये जो मेरा डॉट नेम है उसकी जो वैल्यू है वो मेरे यहाँ पे स्टोर हो जाएगी, एंड वैल्यू के बदले हर यूज़र जो भी लिख रहा है वो वहाँ पे स्टोर हो जाएगा, ठीक है। ये बस इतना ही है, इसमें ज़्यादा कुछ है भी नहीं। लेकिन अब मुझे क्या करना है कि सपोज यूज़र ने अगर कुछ भी टाइप किया, अब मुझे उसको इस जगह पे स्टोर करवाना है, एक एक यूज़र का इंडिविजुअली, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारा ये जो सेट यूज़र है हम इसका यूज़ करेंगे, क्योंकि ये मेरा एक अपडेटेड फंक्शन है जिसमें अगर मैं कल के दिन डेटा चेंज करता हूँ तो वो इसको रिफ्लेक्ट करता है एंड वो यूज़र का करेंट डेटा कहलाता है, ठीक है। सो मेरा सेट यूज़र इस तरीके से मैं चलूँगा, ठीक है, यहाँ पे। एंड मेरा ये जो आप देख सकते हो गाइस कर्ली ब्रेसेस, एंड मैं क्या करूँगा डॉट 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 मेरा previous data user basically spread operator, क्योंकि सिर्फ मैं पहली बार डेटा फिल नहीं कर रहा हूँ, मेरे से पहले भी किसी ने किया होगा डेटा फिल वहाँ पे, जो कि ऑलरेडी डेटाबेस बेसिकली हमारे फायरबेस पे स्टोर होगा, तो मैं उसको डिलीट नहीं करके, तो मैं उनको डिलीट नहीं करना चाहता। That's why जितने भी प्रीवियस डेटा है वो एज it is रहे। उसके बाद यूज़र अब कोई भी नया उस कॉन्टैक्ट फॉर्म को फिल कर रहा है तो यूज़र ने क्या फिल किया, अब एक कॉमा देने के बाद यहाँ पे मैं डायनेमिक डेटा का यूज़ करने जा रहा हूँ। अगर मैं इस तरीके से नेम लिख देता हूँ इनसाइड स्क्वायर ब्रैकेट्स, ये जो आप देख पा रहे हो इनसाइड स्क्वायर ब्रैकेट मतलब ये, तो मुझे इसकी जो भी वैल्यू हो वो यहाँ पे मिलेगी and that will be equal to मेरी जो करंट वैल्यू है उसको मैं पास कर दूंगा। That's it, कुछ नहीं करना, बस इतना ही करना था। डायनेमिक डेटा इसलिए लिया क्योंकि मैंने यहाँ पे event dot target dot name लिखा है, क्योंकि अभी फिलहाल अगर मैं नेम के लिए कर रहा हूँ तो मुझे नेम की वैल्यू मिलेगी, वो यहाँ पे आ जाएगा एंड उसकी जो वैल्यू यूजर ने जो भी टाइप की वो सेव हो जाएगा। उसी तरीके से अगर गाइस मैं ईमेल पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो डॉट टारगेट डॉट नेम, ठीक है। एंड ये डायनेमिक डेटा क्या करेगा, यहाँ पे किसको स्टोर करेगा, उसकी वैल्यू क्या है डॉट नेम की, सॉरी ईमेल पे ईमेल है ना, तो मेरे यहाँ पे मेरी वैल्यू आ जाएगी ईमेल, ईमेल कॉलन एंड यहाँ पे जो उसकी वैल्यू होगी यूज़र ने जो भी लिखा होगा यहाँ पे यूज़र डॉट ईमेल वो यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरीके से one by one data save होता जाएगा एंड जो प्रीवियस ऑलरेडी यूजर ने कॉन्टैक्ट फॉर्म फिल किया था उनका डेटा को हम एज it is रख रहे हैं, बेसिकली अपेंड कर रहे हैं एट the and में डेटा को हम, ठीक है। सो बस इतना ही करना था। इतना करने मात्र से आप देख सकते हो एक्सपेक्टेड एंड असाइनमेंट और अ फंक्शन कॉल। Now ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बता रहा है एक्सपेक्टेड एंड असाइनमेंट और अ फंक्शन कॉल, उनको असाइनमेंट ऑपरेटर का एक्सपेक्ट कर रहे हैं। असाइनमेंट ऑपरेटर मतलब equal to, and I know वो क्यों बता रहा है because यहाँ पे ये name will be equal to होगा बेसिकली, ठीक है। And this is it, name will be equal to ये, वैल्यू will be equal to ये, एंड इस तरीके से हमने with the help of spread operator, and मैंने आपको बताया था बेस्ट प्रैक्टिस में बताऊंगा। एल्स गाइस बहुत सभी लोग क्या करते हैं, ये हर एक 5 फील्ड के लिए एक एक यूज स्टेट लेते एंड then मतलब आप समझ रहे हो, मतलब बहुत लेंथी प्रोसेस करा देते वो। अब इसका बेस्ट पार्ट है, कल के दिन आप अगर आप 100 फील्ड भी ऐड करते हो ना, खाली यहाँ पे उस फील्ड की वैल्यू ऐड करते जाना एंड ये इसको तो छूना भी नहीं है, इसको कुछ नहीं करना पड़ना, आपको बहुत लंबा कोड लिखना पड़ता है। वो मैंने ऑलरेडी किया था पहले भी, मैंने then आपको बताया, तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। अब आप ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, एक सेकेंड, हालांकि करने की नीड नहीं पड़ती है लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड आपका जो ध्यान होगा वो यहाँ पे भी होना चाहिए, ठीक है। मैं देखो क्या लिखता हूँ, थापा @subscribe guys please कर लीजिएगा, क्योंकि हमें जल्द से जल्द 1 मिलियन टच करना है। एंड बूम गाइस, सी मैंने ईमेल में जो भी लिखा मुझे thapa@subscribe.com मिल रहा है। उसी तरीके से वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, लाइक लिखा मुझे लाइक आ गया। उसी तरीके से इसमें अगर एड्रेस, मोबाइल नंबर एंड नाम लिखूंगा मुझे मिल जाएगा। मैं लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि ऑटोमेटिक मेरा एक्चुअल एड्रेस सब आने वाला है यहाँ पे, ठीक है। That's why आपको पता चल गया। नाउ हमारा जो पहला पड़ाव था वो कंप्लीट हो गया कि यूज़र जो भी डेटा फिल कर रहा है उसको हम कैसे स्टोर कर सकते हैं स्टेट में। अब मेरे पास डेटा आ चुका है इस स्टेट में, यूज़र वाला जो हमारे स्टेट वेरिएबल है, मुझे किसी भी तरीके से ये जो यूज़र की स्टेट वेरिएबल है उसको मुझे मेरे फायरबेस पे भेजना है, समझ रहे हो, मुझे यहाँ पे भेजना है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, मैं आपको कंप्लीट स्टार्टिंग से बताऊँगा कैसे करना है आपको, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस आपको लिखना पड़ेगा फायरबेस, एकदम स्टार्ट से फायरबेस पे हम इस तरीके से आपको क्लिक कर देना है। एंड आप देख सकते हो गेट स्टार्टेड। इतना याद रखो गाइस, अभी तक अगर आपने लॉगिन नहीं किया तो पहले इसको लॉगिन कर लीजिएगा, उससे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, बिल्कुल फ्री है, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है ये, ठीक है। तो गेट स्टार्टेड पे आपको क्लिक कर देना है एंड आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। Then आपको आपका your Firebase project जो दिखता है उस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे गाइस आप कुछ भी नाम लिख सकते हो, मैं लिख देता हूँ रिएक्ट यूट्यूब, ठीक है, यूट्यूब फॉर्म, ठीक है, इस तरीके से रिएक्ट यूट्यूब फॉर्म लिख देता हूँ। आप देख सकते हो इस तरीके से दिखाई दे रहा है। एंड मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा एंड आप देख सकते हो Google Analytics for your Firebase project नहीं चाहिए, ठीक है, सो डिसेबल। एंड then आपको क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना। Now guys it will take time and वो टोटली डिपेंड करता है आपके सिस्टम पे, लाइक आपका सीपीयू, आपका रैम स्पीड जो भी है। लेकिन ये जब तक इतना हो रहा है मैं कुछ चीज़ें आप लोगों को बताना चाहूँगा, इतना ही, इसमें ज़्यादा कुछ था नहीं, ठीक है। इतना याद रखो गाइस, हमें डेटा कब फायरबेस को भेजना है, जब यूज़र सबमिट बटन पे क्लिक करता है। It means now we need to use an event in React JS कि सबमिट बटन पे कोई करे क्लिक तो मुझे एक इवेंट फायर करना है जिससे डेटा जो फिलहाल अभी मेरे स्टेट में है वो फायरबेस पे चला जाए। कैसे याद है तो मैं आपको याद है एकदम स्टार्टिंग में मुझे एक एरर आया था यहाँ पे, तो वो आपको पता चल जाएगा। सो मैं क्या करता हूँ, मेरा ये जो बटन है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो बटन है सिंपली ऑन क्लिक है, यहाँ पे on click and camel case use होता है, इतना याद रखना, यहाँ पे कैमल केस कन्वेंशन रहता है। Will be equal to, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड मैं लिख देता हूँ post the data, post data, that's it. मुझे एरर आएगा कि इसको डिफाइन क्यों नहीं किया तुमने बोल के, कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख देता हूँ guys, post data will be equal to fat arrow function, ठीक है, and this is it. And guys ये एक फॉर्म है, ठीक है। एंड जब भी आप डेटा किसी को भेज रहे हो, we need to use the method, हमें बताना पड़ता है with the help of method कि आप कौन सा मेथड यूज़ करो। सो मोस्टली केस में we use a post method, ठीक है।
तो आपका ये जो फॉर्म है, ठीक है, आपका ये जो फॉर्म टैग है वहाँ पे आपको एक और एट्रीब्यूट यूज़ करना है and that is your method, जहाँ पे आपको कैप्स में लिख देना है post. We have a post, get, delete, update. हमने already how to create a RESTful API सब कुछ मैंने आपको बता चुका है, ठीक है। That's it, इतना आपको रखना है। एंड ये फॉर्म अपने आप you know guys क्या बोलते हैं, रिफ्रेश करता, आपको मालूम होगा, ठीक है। तो वो हमें नहीं चाहिए, लेकिन मैं जानबूझ के एरर करता हूँ अभी। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे ध्यान से देखना, अगर मैं सबमिट कर भी दूँ, ऑसम फील ऑसम गाइस, मुझे यकीन नहीं हो रहा ये वैलिडेशन करके दे रहा है हमें, है कि नहीं? वरना मैं आपको कस्टम वैलिडेशन भी बताऊंगा, लेकिन HTML5 का जो बाय डिफॉल्ट जो रिक्वायर्ड कीवर्ड है उसके थ्रू भी आपका वैलिडेशन हो गया, और क्या चाहिए यार। एंड ये जो पॉसिबल हुआ because of required keyword, ठीक है। आप देख सकते हो इस तरीके से। सो मैं जल्दी से फिल कर लेता हूँ डेटा। तो आप देख सकते हो गाइस मैंने डेटा फिल कर लिया, यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है। एंड अगर अब मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा, यही मैं आपको दिखाना चाहता था, can not post. देखा, ये अगर आपको आता है इसका मतलब ये कि आपका फॉर्म रिफ्रेश हो जा रहा है, रिफ्रेश हो रहा है। उससे अब ये हो रहा है कि रिफ्रेश होने के बाद उसको ये नहीं पता चल रहा कि जाना कहाँ है, ठीक है। तो ये एक डिफ़ॉल्ट बिहेवियर है जो बाय डिफ़ॉल्ट हमें HTML provide कर रहा है। Now it's up to you कि आपको उसके साथ कैसे डील करना है, ठीक है। एंड ये बहुत ही सिंपल है इसका एक फंडा। And that is again we have a event, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। मैं इस तरीके से ई इवेंट बेसिकली ई लिख रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे इवेंट आपको लिख के बता चुका था। Now we need to call one method and अब मेथड या फंक्शन कुछ भी कह सकते हो, e dot prevent default इस तरीके से, ठीक है, e dot prevent default and spelling देखना कि सही है या नहीं। नाउ इतना होने के बाद आपका भी ये एरर नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन फिर भी अभी भी एक प्रॉब्लम है कि अगर ये आपने कर भी दिया तो होगा क्या इससे, क्योंकि आपने तो कुछ किया ही नहीं, खाली आपने e dot prevent default बता दिया, लेकिन फंक्शनैलिटी तो कुछ दी नहीं ना हमने अभी तक, ठीक है। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, देखो गाइस कुछ इस तरीके से आपका ये बन के रेडी हो जाता है। Your project is ready, continue पे आपको क्लिक कर देना है। एंड the moment आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हो तो गाइस आपके पास बहुत सारा ऑप्शन है। फायरबेस में सिर्फ आप डेटा स्टोर नहीं, मतलब बहुत कुछ होस्टिंग कर सकते हो, मतलब बहुत कुछ यहाँ पे आप कर सकते हो। जस्ट हम डेटा स्टोर कर रहे हैं, ये बहुत ही बेसिक एंड फायरबेस की एक फंक्शनैलिटी है सिंपल सा, जो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। अब लेफ्ट साइड में हमारा जो मेन्यू वहाँ पे देख सकते हो, लाइक फायरस्टोर डेटाबेस है, रियल टाइम डेटाबेस है। We will go with real time database and it's super duper easy, आपको क्लिक कर देना है। आप समझ सकते हो क्या है क्या नहीं है। रियल टाइम मतलब मैं वहाँ पे डेटा फिल कर रहा हूँ, ऑन the spot यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो क्रिएट और डेटाबेस। डेटा में हमारे डेटाबेस में डेटा स्टोर करने के लिए we need to create a database सबसे पहले, राइट। सो क्रिएट डेटाबेस पे आपको क्लिक कर देना है, जो है बाय डिफॉल्ट रहने दो क्योंकि <laughs> हमारे पास ऑप्शन है भी नहीं, बेल्जियम एंड then Singapore, ठीक है। एंड आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, go with test mode, lock mode नहीं, start in test mode and then आपको एनेबल कर देना है। That's it. इतना करने मात्र से आपको एक URL मिल जाएगा। And now अगर आपको याद होगा मेरा ये जो मन प्रोजेक्ट है, ठीक है, कहाँ गया मेरा मन प्रोजेक्ट, ऑलराइट गाइस, जो भी है मेरा जो मन प्रोजेक्ट था वहाँ ऑल राइट, यहाँ पे आप देख ही सकते हो बेसिकली 29th part है उसका। यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था कि आप फ्रंट एंड को बैक एंड से कैसे कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पे भी मैंने आपको इसी तरीके से लिंक बताया था, लेकिन वो हमने अपने सिस्टम के थ्रू दिखा था। लेकिन अब आप फायरबेस में हमें इस लिंक को यूज़ करना है, तो इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो। अब ध्यान से देखो, ये जो डेटा है मुझे इस लिंक पे भेजना है एंड यहाँ पे मुझे एक डेटाबेस क्रिएट करके वहाँ पे वन बाय वन जो कलेक्शन है, यूजर जो डेटा फिल कर रहा है उसको ऐड करना है, ठीक है। And it's super duper easy, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। We have a fetch method, ठीक है, I mean ये फेच API का हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। एंड इतना याद रखो कि गाइस मुझे यहाँ पे एसिंक यूज़ करने वाला हूँ, मैं बेसिकली एसिंक अवेट यूज़ करूँगा because ये जो फेच है ये आपको प्रॉमिस रिटर्न करता है एंड it means कि guys in future the data will be either rejected और it will be fulfilled. तो हमें प्रिपेयर रखना है कि हाँ भाई अगर फुलफिल्ड होता तो डेटा हमें मिलेगा, रिजेक्ट हो गया तो भाड़ में जाए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे चलते हैं एसिंक, ये मैं क्या स्पेलिंग लिख रहा हूँ <laughs> ठीक है, एसिंक लिख दिया यहाँ पे, फेच एज it is है। मैं फेच के यहाँ पे चल के आपको single quote double quote doesn't matter कुछ भी रखना है एंड इस तरीके से आपको रख के अब जो ये URL है फेच API, ये आपका प्रॉमिस रिटर्न करता है जैसे कि मैंने आपको बोला, एंड वो हमें फ्यूचर में मिलता है, थोड़ा फ्यूचर मतलब पूरा 1-2 साल बाद नहीं, 1 सेकेंड 2 सेकेंड या इवन लेस देन 1 सेकेंड, तो जो भी हो, इसलिए हम वेट करेंगे। That's why async await. पहले हम प्रोमिसेस यूज़ करते थे, उससे पहले कॉल बैक हेल होता था, लेकिन प्रोमिसेस में डॉट then dot then बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। इसमें बहुत सिंपल है, अवेट वेट वेट वेट, बस इतना ही और कुछ है ही नहीं इसमें, ठीक है। कॉन्स्ट रेस्ट नहीं रेस्पॉन्स। Now मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि ये आपका मेन एक मेन बिगर पिक्चर है ये URL आपका, बट जब यूजर डेटा यहाँ पे फिल करता है, ठीक है, तो उसको मुझे स्टोर करके रखना है ना, एंड उसको स्टोर करने के लिए we need a database. लेकिन यहाँ पे तो ऐसा कुछ है ही नहीं, डेटाबेस किधर है, तो हमें डेटाबेस का नाम यहाँ पे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, लाइक मैं लिख देता हूँ यूट्यूब रिएक्ट फॉर्म या रिएक्ट डेटा, कुछ भी लिख सकते थे। एंड इतना मेक श्योर करो कि आपको लास्ट में डॉट जेसन लिखना पड़ेगा इस तरीके से, because Firebase बोलता है कि मुझे जेसन पे ही चाहिए ये जो भी डेटा आ रहा है, क्योंकि हमें मालूम है गाइस हम जब भी डेटा को ट्रांसफर करते हैं through out the internet HTTP, ये मोस्टली 99% केस में वो जेसन ही होता है, जेसन फॉर्मेट में होता है, ठीक है। सो this is it, इतना है। Then आपको कुछ और चीज़ें जो इसके साथ पास करना रहता है, तो मैं in the form of object बता रहा हूँ कि लाइक कौन सा मेथड डेटा मैं किस मेथड के थ्रू पास करना चाहूँगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पोस्ट, क्योंकि हमने ऑलरेडी वहाँ पे पोस्ट यूज़ किया। एंड उसके बाद आपको बताना रहता है कि जो डेटा आप पास कर रहे हो वो किस फॉर्म में है, ठीक है। So we need to write headers इस तरीके से, ठीक है।
हेडर्स आपको लिखना है इस तरीके से, एंड then आपको कर्ली ब्रेसेस पे आपको गाइस इसका कंटेंट टाइप बताना पड़ेगा। एंड जो कंटेंट टाइप होगा सी कैपिटल, हाँ कंटेंट, एंड then आपको हाइफन देखिए अगेन आपका ये जो टी है वो कैपिटल होना चाहिए। कंटेंट टाइप कैसे, ऑब्वियसली ये एक एप्लीकेशन है, फॉरवर्ड स्लैश ये होगा किसमें, जेसन फॉर्मेट में। This is it. Already अगर आपने पोस्टमैन किया, हमने ऑलरेडी पोस्टमैन भी देखा, वहाँ पे आपको मालूम है हेडर्स में कंटेंट टाइप इस तरीके से हम एप्लीकेशन बैक स्लैश जेसन लिखते थे, ठीक है। ऑल राइट, यहाँ पे एंड ठीक, अब हमें डेटा एक्चुअल में क्या पास करना है, ये जो यूआरएल है जिसमें मैंने डेटाबेस भी क्रिएट कर दी, बता भी दिया कि पोस्ट मेथड के थ्रू जेसन फॉर्मेट में होने वाला डेटा, लेकिन डेटा कहाँ है <laughs> डेटा पास करना पड़ेगा ना, तो उसको हम बॉडी बोलते हैं। तो मैं चलता हूँ बॉडी पे इस तरीके से, एंड जब भी आप डेटा पास करते हो या डेटा स्टोर होता है वो ऑलवेज स्ट्रिंग फॉर्मेट में होता है, ठीक है। सो जेसन है ना डेटा, तो उसको मुझे स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना पड़ेगा। So we have this awesome method JSON dot stringify, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, कर्ली ब्रेसेस यूज करता हूँ, यूजर डॉट नेम, ये बहुत लंबा हो जाएगा। सो हम क्या करते हैं गाइस, मुझे ये सभी डेटा को पास करना है, ठीक है। ये name, email, phone and then address copy करता हूँ एंड ठीक यहाँ पे इस तरीके से मैं पास कर देता हूँ। अब मैं डायरेक्टली इसको एज it is नहीं लिख सकता because मुझे डेटा नहीं आएगा। I need to write user dot name, user dot email, ठीक है। तो अगर मुझे सिर्फ नेम, ईमेल, फ़ोन लिखना हो तो कैसे, एंड इतना एक चीज़ याद रखो कि आप यहाँ पे इस तरीके से एम्प्टी वैल्यू दे के नहीं रख सकते, ठीक है। तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, this is it. And basically यहाँ पे लिखने का मेरा मतलब होता है नेम इक्वल टू नेम। तो नेम मतलब हमारा ये जो भी नेम होगा, हमारा फॉर्म जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, याद है, लेफ्ट साइड में आपका की था, राइट साइड में वो आपकी वैल्यू थी, की एंड then value. ये ट्रिक रहता है, I mean not trick, ये कॉन्सेप्ट है। तो की तो सबका सेम होगा, name, email, phone, address, message, मतलब जो भी यूजर फॉर्म फिल करना चाहेगा वो name, email, phone, address, message ही फिल करेगा, लेकिन वैल्यू सबकी अलग होगी, नाम सबका अलग अलग होगा, ईमेल सबका अलग अलग होगा, ठीक है। तो उसी तरीके से ये जो नेम एंड then email, हमारे केस में क्या हो रहा है, if both the name and the value are same, object में object की मैं बात कर रहा हूँ, तो आफ्टर I think ECMAScript 2018 update आया था कि अगर both key and value are same, no need to write name colon name, सिर्फ आप नेम लिख दीजिए, आपका काम हो जाएगा, की एंड वैल्यू दोनों यहीं पे सेट हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं डायरेक्टली ऐसे नहीं लिख सकता क्योंकि मुझे यूजर डॉट नेम करना पड़ेगा, यूजर ने क्या लिखा उसको पाने के लिए, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ठीक यहाँ पे मैं चलता हूँ फैच के ऊपर, मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग का ये जो कॉन्सेप्ट है फंडा वो यूज़ करूँगा। अगेन ECMAScript 2015 का ही एक पार्ट है। तो मैं चलता हूँ कॉन्स्ट सेम ये जो डेटा है इसको मैं करता हूँ इस तरीके से कॉपी, यहाँ पे मैं कर देता हूँ पेस्ट, एंड मुझे इस तरीके से ये नहीं चाहिए, ठीक है। So control D control D control D हटा देता हूँ, कॉमा तो रहने दो, ठीक है। एंड एक साथ मुझे वो वहाँ पे दिखाना, तो again control D control D control D एक साथ हटा दिया। ऑसम, ये थाना कितना ऑसम है यार, ठीक है। एंड इतना मेरा काम हो गया, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड this is it, हो गया मेरा काम। Will be equal to user and हो गया मेरा काम, ठीक है। नाउ मैंने ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग कर ली, यूजर डॉट नेम मतलब मेरा यहाँ पे अब मैं डायरेक्टली इस तरीके से लिख सकता हूँ।
तो मेरा ये काम हो गया, मैंने डिस्ट्रक्चरिंग कर ली, डेटा यहाँ पे कर लिया। अब हमें ये मेक श्योर करना है कि एक्चुअल में अगर आप इतना भी लिखोगे तो आपका काम हो चुका होगा, ठीक है। एक बार let's try क्या होता है, मैं यहाँ पे चलता हूँ and I think everything is set, है कि नहीं। बट स्टिल गाइस आप देख सकते हो email, phone, address and the name are not defined. कहाँ पे 11, 34, 35, 36। तो अब हम देखते हैं कि क्यों ऐसा बता रहा है, क्योंकि name, email, phone and then address तो सब सही है। एक बार हम गाइस हम रिफ्रेश कर लेते हैं, अभी भी बता रहा है ईमेल, फ़ोन एंड देखने वाली बात ये है ना कि ईमेल, फ़ोन, एड्रेस और मैसेज ही बता रहा है, क्योंकि नेम भी तो आना चाहिए था ना। तो ऐसा क्या हो गया यहाँ पे, डिस्ट्रक्चरिंग तो हमने ऑल राइट, ये क्या हो रखा है यहाँ पे। ऑल राइट गाइस आप देख सकते हो एक्चुअली नेम सही है बट ईमेल हर जगह ये नेम ऐड हो गया यहाँ पे गलती से। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरा नेम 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 ये जो भी ऐड हो गया गलती से, ठीक है, उसको मैं हटा देता हूँ। I think now everything is set, ठीक है। वही मैं सोचूँ यार अगर एरर आना ही था तो नेम को भी आना चाहिए था ना, नेम नहीं आके बाकी एरर आ रहा है। Alright guys now everything is perfect. ध्यान से देखना यहाँ पे अभी एकदम नल बता रहा है क्योंकि यहाँ पे हमने कोई वैल्यू पास नहीं की है, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अभी मैं यहाँ पे चल के डेटा फिल करता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे टेस्टिंग लिख देता हूँ मैं, टेस्टिंग मैसेज लिख देता हूँ, चलो ठीक है। So 3 2 1 and boom guys, देखो मैंने सबमिट पे क्लिक कर दी, मुझे कुछ पता नहीं चला क्या हुआ, भगवान जाने। बट let's see यहाँ पे चलते एंड बूम गाइस ऑसम, ये देखिए यूट्यूब रिएक्ट फॉर्म, क्योंकि मेरा डेटाबेस का नाम मैंने यहाँ पे सेट कर दिया था। एंड इस पे मैं क्लिक करता हूँ, मेरा पहला कलेक्शन बन के रेडी हो चुका है एंड that's it. कैसा लगा आपको? था ना ये ऑसम, सारा डेटा आ गया। और क्या चाहिए यार, फ्री में हमारे फायरबेस, आप कितना फायरबेस बोल रहे थे एंड देखो आ गया। हाँ मैं मानता हूँ बहुत बेसिक है फायरबेस, बहुत यूज़ है, बहुत बड़ा है, बहुत उसके फ़ायदे, बट एटलीस्ट इतना अगर आपने फायरबेस में कर दिया, आप कह सकते हो कि रिएक्ट का कॉन्टैक्ट फॉर्म को मैं फायरबेस में डेटा पास करवा सकता हूँ। एटलीस्ट इतना तो आप कह सकते हो, अपने रेज्यूमे में ऐड कर सकते हो। लेकिन फिर भी अभी भी बहुत चीज़ें जो हमें देखना है, वीडियो के एंड तक देखिए। सबसे पहली बात ये कि जब मैंने फॉर्म को सबमिट कर दिया, डेटा अभी भी इधर ही पड़ा हुआ है, मुझे कुछ पता नहीं चला कि फॉर्म सबमिट हुआ भी या नहीं, because there is no notification कि फॉर्म सबमिट हो गया बोल के। तो ये दो चीज़ को जल्दी से हम टैकल करते हैं एंड वो बहुत ईजिली हम कर सकते हैं। सबसे पहला, अगर मुझे यहाँ पे रेस्पॉन्स मिला होता, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, इसके नीचे, इफ़ अगर मैंने यहाँ पे रेस्पॉन्स पाया है, ठीक है, इस तरीके से मैं चलता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ कि मेरा ये जो सेट यूज़र है, ठीक है, इन सबको मैं कॉपी करूँगा इस तरीके से एंड मैं यहाँ पे इस तरीके से चिपका के paste. Now instead of use state मैं सिंपली यहाँ पे सेट यूज़र लिख दूंगा इस तरीके से। इसका मतलब ये कि वंस फॉर्म जब ये प्रॉपर मुझे डेटा दे रहा है रेस्पॉन्स, मतलब मेरा ये काम हो चुका है, फायरबेस में हमारा डेटा स्टोर हो चुका है। अगर डेटा स्टोर हो चुका है तो मैं क्या कर रहा हूँ, वापस मेरे जितने भी फील्ड्स है उन सबको मैंने वन बाय वन गेट किया सेट यूज़र में as an object, and then मैंने वापस उनकी जो वैल्यू है, आप देखो ना फील्ड उनकी जो है एम्प्टी कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो मेरा पहला काम तो ये हो गया, अब ये एम्प्टी हो जाएगा। एंड सेकेंड काम मुझे ये करना है कि वंस वो जब एम्प्टी हो जाए तो मुझे एक अलर्ट मैसेज थ्रो करवाना है। उसमें मैं लिख दूंगा डेटा स्टोर्ड सक्सेसफुली, आप कुछ भी लिख सकते हो, सक्सेस, I think spelling सही है, इस तरीके से आपको लिख देना। तो एटलीस्ट ये जो दो था मैंने टैकल कर लिया है। मैं खाली यहाँ पे टेस्टिंग मैसेज 2 लिख दे रहा हूँ क्योंकि ताकि पता चले कि ये दूसरा है। एंड मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ and boom guys, data stored successfully, ठीक है। अब मैं इसको हटा रहा हूँ एंड मैं ओके पे क्लिक कर दे रहा हूँ एंड मेरा पूरा का पूरा जो फील्ड है एम्प्टी हो चुका है। मुझे पता चला कि डेटा स्टोर हो चुका है। मैं यहाँ पे चलूँगा, देखो गाइस रियल टाइम डेटाबेस, मैंने रिफ्रेश नहीं की, ऑटोमेटिक रियल टाइम डेटा आ गया। एंड देखो टेस्टिंग मैसेज 2, कैसा लगा था ना ये ऑसम। अब एक चीज़ रह गई एंड that is कि गाइस फॉर्म वैलिडेशन। अगर मैं एज it is submit करता हूँ, डेटा स्टोर्ड सक्सेसफुली, एंड आप देखोगे यहाँ पे एक और डेटा आ चुका होगा, ये देखो, बट पूरा वो ब्लैंक है, एम्प्टी है, ठीक है। अब थोड़ी देर पहले मैंने आपको दिखाया था रिक्वायर्ड कीवर्ड आप लिखती हो तो वो वर्क कर रहा था, but now it's not working. यही होता, फ्री में आता तो कहीं इतना काम करेगा, है कि नहीं। तो now we need to do our custom validation and मैं बहुत ही बेसिक, बहुत ही सिंपल कस्टम वैलिडेशन करने जा रहा हूँ, ठीक है। मैंने ऑलरेडी जावास्क्रिप्ट के ऊपर बहुत ऑसम वैलिडेशन बताया, जरूर चेकआउट कीजिएगा। देखो क्या हो रहा है, ये सभी के सभी डेटा है ना, मैं चाहता हूँ कि एक भी डेटा अगर एम्प्टी है, ये जितने भी मेरे फील्ड्स है इनमें से अगर एक भी यूज़र ने फिल नहीं किया डेटा तो मुझे एरर आ जाना चाहिए। इफ़ इस तरीके से मैं चल रहा हूँ, ठीक है, this is it, and then यहाँ पे मेरा एल्स हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड ये जो कॉमा है इसको मैं टारगेट करूँगा, ठीक है, एंड मैं यहाँ पे लिख दूंगा एंड ऑपरेटर, इस तरीके से, this is it. अगर यूज़र ने इन सभी डेटा को फिल किया है तो ही इतना जो, एक सेकेंड, तो ही गाइस यहाँ पे ये जो कुछ भी डेटा था, ठीक है, वो मुझे इसके अंदर चाहिए, if statement के अंदर, ठीक है, तभी मतलब डेटा वहाँ पे जाए, फेस हो जाए, जो होना है हो जाए। लेकिन अगर यूज़र ने फिल नहीं किया है डेटा तो सिंपल एक अलर्ट चिपका दूंगा, बोलूँगा मैं please fill all the data, इस तरीके से control S save, this is it, ठीक है। अब आप ध्यान से देखना, मैं एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा। अब मैं क्लिक करता हूँ, please fill all the data, मैं यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ, एंटर हिट करता हूँ, please fill all the data. मैं यहाँ पे चल के कुछ भी लिखता हूँ, क्लिक करता हूँ, please fill all the data. ये तीन मैं फिल नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऑटोमेटिक सजेशन आ जाएंगे मेरे ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर, सब कुछ का, ठीक है, that's why. लेकिन आपको पता चल गया कि आपका ये वैलिडेशन कैसे वर्क करता है। तो मैं वन मोर टाइम जल्दी से पूरा डेटा फिल कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो गाइस, नेम, ईमेल है subscribe@thapatechnical.com, मतलब प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मोबाइल नंबर अगेन मेरा नहीं है गाइस, ठीक है, and address one and only Thapa technical, अगर आपको कुछ भी वेब डेवलपमेंट सीखना हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ टेस्टिंग अगेन, एंड हाँ लाइक एंड शेयर तो बनता है कि नहीं, लाइक एंड शेयर। एंड अब अगर मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ, boom guys, data stored successfully, सब एम्प्टी हो जाता है। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ because of real time database वो ऑलरेडी यहाँ पे स्टोर हो चुका one and only Thapa technical. कैसा लगा गाइस थाना ये awesome. And the best part, इसका सोर्स कोड बिल्कुल फ्री में मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करूंगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। अपने सभी दोस्तों को व्हाट्सएप पे जरूर शेयर कर दीजिएगा, फॉरवर्ड कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूँगा गाइस आपके माइंड में और क्या डाउट है, अगर आपको और कुछ सजेशन है आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। हम बहुत ही जल्दी नेक्स्ट डॉट js के ऊपर देखने वाले हैं एंड बहुत कुछ देखेंगे आगे, बहुत कुछ होने वाला है। सो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए प्लीज़ गाइस, लाइक जरूर कर दीजिए, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी इससे गाइस। वीडियो की रैंक बढ़ेगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा। आपका तो मतलब सिर्फ लाइक ही तो करना है, बिल्कुल फ्री है वो भी, है कि नहीं। एंड लास्ट में गाइस मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, ये जो वीडियो दिखाई देता है React JS in one video with 5 project, जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट गाइस, तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर गाइस आपको मेरा वीडियो पसंद आता, अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो then guys please मेरे थापा टेक्निकल यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन, एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.